हलो साथियो नवश्कार आज की वीडियो पढ़ाई लिखाई से सम्मधित नहीं है एक जागरुपता से सम्मधित वीडियो है जो हमारे साथ एक बड़ा फ्रॉड होने से बच गया कृपया आप लोग इस वीडियो को जरूर पूरा देखें क्योंकि आपके परिवार जनों मे भी ऐसा फ्रॉड हो सकता है आपके किसी जानने वाले के साथ भी ऐसा फ्रॉड हो सकता है तो कृपया आप लोग इस वीडियो को देखिये जरूर और अपने साथी और अपने घरबालों के लिए अपने रिस्तिजारों के लिए और अपने सभी उन लोगों के लिए जो की ब साधिके से आज फ्रोड होते होते बच गया और लगवक देडर लाख रुपए का फ्रोड होते होते बच गया इसा मूली के तो देखो हुआ क्या सुरुवासस के बताता हूं हुआ क्या कि हम लोग प्रॉपर गाउं से विलोंग करते हैं अभी मुखरजी नगर में रह रहे हैं लेकिन गाउं में भी हमारी खेती किसानी है तो इसके लिए खेती किसानी के लिए हम लोगों ने सोलर प्लांट जो लग रहे हैं जिसके माध्यम से हम लोग बड़े किफायत किफायती दामों में सरकाल सबसेडी भी दे रही है तो किफायती दामों में सोलर प्लांट लगवा सकते हैं अपने खेतों के लिए जहां से सिचाई आसानी से हो सके तो इसके लिए हम लोगों ने ऑनलाइन एपलाई किया था और उसके लिए हमें कुछ पैसा देना पड़ता ह है सुबह और मेरे भाईया हैं बड़े भाईया हमसे तो उनके पास फोन आता है कि आप ततकाल प्रुवाव से जो पैसा जमा करवाना है तो वो पैसा आप जमा करवा दीजिए जिससे कि आपका जो सोलर पावर प्लांट है वो लग सके और आपको ये एकाउंट में जमा करा है तो चूकि आज जब मैं वीडियो रिकॉड कर रहा हूं तो यह बात है सर्टेडे की यानि 13 अप्रिल की बात है तो 13 अप्रिल को से सेटैडे था और इतिफाक से बैंक बन रहे था अब भाईया जो है पैसा जमा कराने के लिए जाही रहे थे कि उसका फोन आता है सामने से कि अभी आप पैसा आज मत जमा कराईए, मंडे को जमाई कराईए, यानि 15 अपरिल को जमान कराने का उसने भूला है. तो अब बात होती है कि क्यों वो पैसा जमा करवा रहा था, और ये डाटा उसके पास कैसे आया, कौन ये डाटा दिया है उसको, कि हम लोगों ने solar pump के लिए apply किया है, या solar power plant के लिए हम लोगों ने apply किया है, ये डाटा उस fraud करने वाले व्यक्ति के पास, इस camera है, उसके पास कैसे पहुँचा, ये सवाज सबसे महत्यपोर है, और ये सरकार पे एक बहुत बड़ा तमाचा है, कि सरकार के डाटा लीक हो रहे हैं, सरकार के डाटा लीक हो रहे हैं, और सरकार हाथ पे हाथ रखी बैठी लिए है, कि आपके यहां से ये डाटा कैसे लीक हुआ, कि किस-किस व्यक्ति ने solar pump के लिए apply किया है, तो ये डाटा लीक कितने तरीके से हो सकते हैं, और कहां से कहां से संभावनाई बनती है आप समझोगे यह आपके साथ भी हो सकता है आपके घरवानों के साथ हो सकता है और यह अलग-अलग तरीके के फ्रॉड आ गए है मार्केट में एक नया फ्रॉड है तो चुकि उसना जब बोला कि second Saturday को आज second Saturday बेंक बंद है तो पैसे जमान नहीं हो पाए अदर्वाइस तो वो जमान होई जाता है तो अब चुकि जब होता क्या है कि कभी हमें कोई शिलाव मिलने वाला होता है तो यह लगता है कि चलो ठीक है जल्दी काम करवा लेते हैं और वो काम हमारा हो जाएगा तो फेती किसानिय रहा है और यह information को leak करने में सबसे महत्यपूर्ण भूमिका किसकी है इस बात को समयने की कोसिस करते हैं अब देखो माल लो यह सरकार ठीक है यह सरकार का कोई विभाग माल लेते हैं एक्जाम्पिल के तौर पर यह हम एग्रिकल्चर बिभाग माल लेते हैं किसी विभाग मा कुछी सारे करमचारी ही काम करने बाले बहुत सारे करमचारी है बहुत सारे करमचारी है अब यह जो करमचारी है इनके पास अलग अलग अकड़े हैं अलग अलग डाटा है आप सबके हमारे सबके और कुछ डाटा इसमें से समवेदन सील है यदि वो स्कैमर्स के हाथ में ल तो अब इन में से मैं अगेन बात है कि यह डाटा किस ने भीजा किस ने दिया होगा अब सबसे ज्यादा डाटा लीक होने की संभावना कहां से देखो आपको एक बहुत प्रैक्टिकल बात बतातों आप लोग भले ही बहुत अभी खुस है कि सर यह जो कॉंट्रेक्ट की नौ भाई बती जाबात की चलते हैं आप लोग नौकी पे लग जाते हैं तो इसलिए खुस है लेकिन सचाई है कि यह जो कॉंट्रेक्ट की नौकियां है यह हमारे देश को खोकला कर देगी यह हमारे देश की जो सेक्योरिटी पर है उसको खोकला कर देगी यह हमारे देश की जो समवेदन दील जानकारिया हैं, उनको बहुत उजागर कर देंगी और हमारे देस के खत्रा मढ जाएगा, कैसी, हो जा क्या है? सोचो, एक करमचारी मालीजों कलर्क बन जाता है, सरकारी कलर्क बन जाता है, अब वो यदि कलर्क बन जाता है, तो उसे ये पता है कि मैं पूरी जिन्दी पर अपनी काम जॉब करूँगा, मेरी जॉब की सिक्यूरिटी है, तो इसलिए मुझे कुछ भी गलत नहीं करना है, हो सकता है कि थोड़े बहुत करप्सन करें, कुछ अलग-अलग बात हो सकती है, लेकिन जब बात आती है कि कुछ इस तरीके की समवेदन सील जानकारियां की किसी को भी दे दी जाए, ये सामान तोर पर नहीं होता है, बहुत exceptional case है, अलग बात है, अब क्या हो रहा है, कि ये किलर को पता है कि यदि मैंने कुछ गल्ती की तो मेरे नौकी चली जाएगी और मैं जेल में भी जा सकता हूँ, य लेकर अब ये जो contract वाला व्यक्ति बैठा है जैसे 10-15,000 रुपे मिल रही है, इसको ये पता है कि यार मुझे जिन्दगी यहां नहीं बितानी है, वो भी जानता है कि 10-15,000 में मेरा कुछ होने वाला नहीं है, लेकर अभी वो गुजारा कर रहा है, अब उसके पास सरकार के समवेधन सील आकड़े हैं, समवेधन सील जानकारिया हैं, समवेधन सील डाता हैं, और उसकी वो सौधागरी कर देता है किसी के साथ, ये आकड़े कौन दे रहा है, ये जो लोग बैठे हुए हैं, तो ये लोग आकड़े दे रहा हैं किसको, स्कैमर्स को, जो दोका धड़ी वह हो सकता है कि इसमें बड़ा अधिकारी भी सामिल हो यह कहां से रहे अग्रा म से रहे तो इस ऑफिसने एक क्रण के सज़ारा कैसे अपके आसपास के। पता होते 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 आपकी समाज में कोई स्केमर बैटा हुआ है उसके पास भात पहुझी और उसने भेला कर दिया पुरा सोचो, डेड़ लाग रुपए आज ही चले जाते, मलबल को थोड़ी सी गलती से, और वो तो इत्तिफाख है कि बैंक खुला नहीं था आज, और बैंक खुला होता तो वो डेड़ लाग रुपए गया था, तो अब हमें करना क्या है, तो पहली बात, जब भी आप कभी, यदि कोई सरकारी अधिकारी बनकर फोन करता है, बात करता है, तो किर्पया पहले तो उसकी आइडेंटिटी पूछने की कुछित करें, और तुरत ही आप पुलिस थाने में कॉल करें, या फिर आप साइबर सेक् कॉल करें कि हमारे साथ ऐसे ऐसे अधिकारी ने इस हितो पैसा मांगा है, तो आप जरूर कॉल करें, बात करें, और अपनी कंप्लेंट को दर्ज करें, यह मत सोचुके अभी सॉल्ब नहीं हो रही, यह कंप्लेंट दर्ज होना जरूरी है, जैसे हमने दर्ज की है, जिस नाम प्रकार का भी फ्रॉट आया आए कि यह अप बटापटल से Какती यह and the इफोन ओडिया का व्योंकों ठीन लिया जाए एक्स व्यक्ति का वाई ने व्योंगल यआ क्या करेगा वाई क्या करेगा उसके जोfr valeur है उसके जो चौर्श चौर लेगा उन्हें डेखे का मां तजी है आएसे नमबर शींच करेगा थी अशिस्टर वहन डीडी जीजाजी एसे जो समवेदन सील हमारे संबन्ध है कि जिससे एक समय पे कुछ बोल तो तुरंट आपके साथ जान देने के लिए खड़े हैं अब उनसे फोन करेगा उसको कि आपका साला जो है अस्पताल में भरती है उसको मैंने कुछ पैसे तो दे दिये हैं अस्पताल में डॉक्टर के लिए कुछ पैसी तो हमने दे दिये हैं दस जार तो हमने दे दिये लेकिन डॉक्टर कह रहा है कि यदि अभी तुरंट दो घंटे के अंदर उसका उप्रेशन ने हुआ तो आपको उसकी जान गवानी पड़ेगी इसलिए अब तुरंट तीसरा रुपे डाल दो बना जो है वो बिचारा मर जाएगा आप भावक हो जाओगे कि यार ऐसे हो सकता है उसी के फोन से फोन आ रहा है क्योंकि उसका फोन तो उसमें छीन लिया है अब बोले आप बोलोगे नहीं उसे बात कराओ तो बोले नहीं वो तो आईसीयो में है भरती है वो तो इमर्जेंसी वार्ड में है वो बात नहीं कर सकता है एक्सिदेंट हुआ है बहुत कतर में तो आप चक्कर में आ जाओगे यह तो एक अलग बात है क्योंकि आप उसको जानते हैं आप एक परिबार को जानते हैं वो अलग बात है लेकिन किसी unknown से call आता है message आता है OTP बताओ बिल्कुल भी मत बताओ OTP आपकी कोई समस्या solve कर रहा होगा online मैं ऐसे ऐसे करते जाओ तुम आप बोलो कि सर ऐसा होगे मेरे पास मेरे साथ यह गलती होगे यह होगे आप कुछ भी समस्या बताओगे online और वो solve करने का तरीका बताएगा बोलेगा एक काम करो यह बाला एप डाउनलोड कर लो तो तुम आपको इस समस्या का समाधान मिल जाएगा आपका खेला हो जाएगा ओटी पी लिया और आपके अकाउंट से पैसा बेड़ा एक नए प्रकार का फ्रोड जिन लोगों के पास क्रेडिट कार्ड है उन लोगों के लिए अभी मेरे स्क्रेड के साथ फ्रोड हुआ उसके लाक रुपए है यह दो लाक रुपए हो जाएगी तुमारी क्रेडिट कार्ड की लोगों आप एक काम करो कि इस पे तुमारे नंबर पे ओटी पी आ रहा है वह ओटी पी आप में देदू और उस ओटी पी से क्या क्या उस ओटी पी से पैसा ट्रांसफर हो जाए तो 72,000 वीडियो को और लोगों तक भी पहुचाएं तो जितना ज्यादा सतर को सकते हैं उतना हम लोग हैं और अपने अपने लोगतार अप लोग समझते तो तो कृपया आप दूसरे लोगों को भी समझाने की स्काहए धन्यृवाड नमाश्कार